तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम UPI से शुन्य में फंड एड कर सकते हैं तो सबसे पहले हम चलेंगे लेफ्ट मेन्यू बार में यहां से हम फंड ट्रांसफर पे क्लिक करेंगे अब हम यहां से payment mode select करेंगे आप देख सकते हैं आपके पास दो options है एक net banking और दूसरी UPI की तो UPI select करेंगे अब हम यहां पे amount enter करेंगे जितना भी amount हम add करना चाहते हैं उसके बाद आप यहां पे UPI ID enter करोगे अब हम add funds पे click करेंगे तो आप redirect हो जाओगे payment page पे अब अगर आप अपना UPI payment app चेक करोगे तो आपको वहां पे transaction request मिलेगी तो आप अपनी UPI app से payment approve करोगे payment approve करते ही शुन्ने में आपका fund add हो जाएगा अब अपनी payment आप शुन्ने में भी check कर सकते हैं तो चेक करने के लिए आप जाओगे left menu बार में यहां से आप limits पे click करोगे तो आप देख सकते हैं यहां पे आपके funds आपडेट हो चुके हैं तो यह था एक brief overview कि कैसे आप UPI से शुन्ने में fund add कर सकते हैं thanks for watching for any further assistance please contact us